नमस्कार दोस्तों इस वक्त की तमाम बहुत बड़ी खबरें मुखे समचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों जहाँ पर एक एक करके चलेंगे दिन भर की सभी बड़ी खबरें आप टकागे इसी वीडियो की माध्यम से दोस्तों पहुचाएंगे जहाँ पर करारी हारता है सपा और कॉंग्रस ने उड़ाई है नीद बीजेपी की इसके साथ ही दोस्तों कबर में विस्तार से बताएंगे की फ्लोर टेस्ट से पहले ही एडी को बड़ा जटका लगा है कोड से सोरेन को यहाँ पर पड़ी रहत मिलती हुई नजराई है इसके साथ ही द परने से पहले अगरा आप लोग भी दोस्तों यही मांग करते हैं कि लोग तंत्र की रच्चा के लिए देश के अंदर पूरी तरह से निस्पच चुना होना चाहिए तो अब इस वीडियो को लाइक कीजेगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत चरूर ही क मुगम को हटा दिया है यहां खबर यहां पर हैरान करने वाली है बताते चलें किस बदलाओ के पीछे बाग ये स्वर उप्चुनाओ में की गई सकती को यहां पर देखा जा रहा है क्यूंकि दोस्तों बताते चलें डॉक्तर वीश और मुगम की गिंती बेहधी इमांदार अपसरों में होती है वो निदेशक रहते हुए है यहां पर महिला बाल विकास मंत्री एरेखा आर से सीधे यहां पर भेड़ गये थे उन पर आज तक किसी भी तरहें का कोई भी आरोप नहीं लगा है और अब यहां पर उनको चुनाव आयोग की तरफ से उत्तरा खंडिके म की निर्वाचन अधिकारी के पद से हटाया गया है और अब चुनाव आयोग ने डॉक्टर बीवी और सी पुरुसोत्तम को मुखे निर्वाचन की यहां पर जिम्मेदारी दी है यानि की कुल मिला करके देख सकते हैं कि लोग सभा चुनाव से ठीक पहले ऐसी कारवाईयां यहां पर कई तरह के सवाल खड़े कर रही हैं किया यहां पर पीजेपी का तबाव है चुनाव आयोग पर और अपने पसंदीदा अधिकारियों को ही यहां पर चुनाव आयोग में एंट्री की कोसिसे हो रही है इसके साथ ही दोस्तों खबर आ रही है फैजाबाद लोग के कुछ आंकड़े सामने निकल के आए हैं जिसमें यहां पर बताते चलें कि कॉंग्रेस और समाजवरी पार्टी दावा कर रही है किस बार पीजेपी की मुश्किलें पढ़ेंगी क्यूंकि आंकड़े ही कुछ इस तरह हैं फैजाबाद लोगसभा और आयोध्या विधान सभ बीजेपी के लिए यहां पर वाक ओवर नहीं है आकड़े बताते चलें आयोध्या विधान सभा 2022 के जहां पर बीजेपी को मिले एक लाग तेरा हजार के करीबन वोट जबकि समाजवरी पार्टी के उमिदवार को मिले हैं 93 हजार के करीबन वोट यानि कि कुल मिलाकर के कह तो यहां पर 20,000 वोटों का कुछ अंतर है और वहीं फैजाबाद लोग सभा चुना 2019 की बात करें जहां पर बीजेपी को मिले है 5,29,000 के करीबन वोट और समाजवरी पार्टी और कॉंग्रेस को मिला दे तो 5,16,000 के करीबन वोट अभी भी कुछ उमीद बाकि है फैजाबा लोग सभा में बीजेपी को हराया जा सकता है सपा और कॉंग्रेस के कढ़वनन के तोरा इतना ही नहीं दोस्तों पंजाब के राजपाल पनवारी लाल पुरोहित ने दिया है इस्तीफा भगवंत मान सरकार से चल रही थी तनातनी पंजाब सरकार और राजपाल बनवारी ल पुरोहित ने इस्तीफा दे दिया है उन्होंने अपना इस्तीफा राष्ट्र पती को भेज़ते हुए कहा है कि अपने व्यक्तिकत कारणों और कुछ अन्य प्रतिवधताओं की कारण पंजाब के राजपाल के पद से इस्तीफा देता हूं कृपया इसे सुईकार करें यह यहाँ पर दोस्तों बेहद ही बड़ी अपडेट आई है यूपी के अंदर कानुन व्यवस्था का हाल बहुत ही खराब हो चुका है यूपी के बदाईयों में फंदे से लटकता मिला है महिला जज का सब मौके से मिला है सुसाइड नोट मचा हड़कंप यूपी के बदाई पी समेत तमाम बड़े अधिकारी पहुँच गए और मामले की चानवीन यहाँ पर की जा रही है ये हाल है दोस्तों यूपी के अंदर कानुन व्यवस्था का इसके साथ ही बताते चलें आप लोगों को जारखंड में एडी को लगा है बड़ा जटका बड़ी साजिस बेनक सोरेन को विश्वास मत में भाग लेने की अनुमती दे दी है एडी की विशेस अदालत ने ये आदिस दिया है पांच फरवरी को चमपाई सोरेन सरकार विश्वास मत हासिल करेगी बताते चलें पुर्व सीम हेमंत सोरेन को फ्लोर टेस्ट के दौरान मतदान में भाग लेने की अनुमती देने के खिलाप में E.D. ने याचिका पर जोरदार अपत्ती जताई थी एक विधायक को फ्लोर टेस्ट मतदान में भाग लेने की अनुमती ना दे करके सरकार को गिराना था इसलिए यहाँ पूरी कवायद दुर्भाग के पूर्ण है इतना ही नहीं दोस्तो हदी बड़ा दावा दोस्तों किया है आप लोगों की अनुसार कॉंग्रेस पाटी को देश भर के अंदर से कितनी सीटे मिल सकती है आप लोगों की जो भी राई हो कमेंट बॉक्स में जरूरी बता सकती है इसके साथ ही गोदी मीडिया का एंकर सुधीर चौधरी जुका है जी हाँ दोस्तों एंकर सुधीर चौधरी ने आदिवासे समा से माफी मांगी है और टीवी पर आदिवासियों के खिलाप में यहाँ पर जो उन्होंने टिपड़ी की थी उसके लिए यह माफी मांगी गई है जिस पर उनकी लगतार गिरफ्तारी की मांग हो रही थी लेकिन यहाँ पर आप लोगों को बताते चलें कि सुधीर चौधरी की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है ऐसी एश्टी एक्ट में गिरफ्तारी की मांग अब और भी तेज हो गई है बताते चलें हंसराज मीना ने यहाँ पर कहा है कि मैं सुधीर चौधरी की दिखावट माक्ति नामा अस्विकार करता हूँ SCHT Act के तहत इसकी सिग्र किरफ्तारी यहाँ पर बहुत ही जल्द की जाए यह मांग हंसराज मीना ने कर दी है यानि की कुल मिलाकर के कहा जाए तो सुधीर चौधरी की अमुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है सुप्रीम कोट हमारी बात नहीं सुनेगा तो हम आखिर कहा जाएंगे सोरेन के मुद्दे पर सरकार पर जमकर के बरसे है कपिल सिब्बल क्या कुछ है मामना दोस्तों बताते चले राज सभा के सांसद और वरिष्ट वकील कपिल सिब्बल जार खंडी के मुद्दे पर सरकार पर गंभीर आरोप लगाए है उन्होंने कहा है कि मुझे लगता है कि भारत के इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ होगा जब एक मौझूदा मुख्यमंत्री को गिरहतार किया गया सुप्रीम कोरड को हमें बताना चाहिए कि हम किन मामलो को लेकर की आ सकते हैं और किन मामलो को लेकर के नहीं कपिल सिब्बल सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि ये सरकार नहीं चाहती है कि विपाचि का मुख्यमंत्री रहे और अब बेलोग ऐसा ही अर्विंद के जरिवाल के साथ में कर रहे हैं उनकी मनसा है कि डबल इंजन की सरकार रहे और वेपाच्छी की सरकार कहीं पर भी ना रहे ये मन्त सोरेन के खिलाफ अब दस और मामले दर्ज कर लिए गए हैं इसका मतलब है कि वे जेल से बहार ही नहीं आएंगे और आपको 2024 के चुनाओं में फाइदा मिलेगा अगर सुप्रीम कोट हमारी बात नहीं सुनेगा तो हम आखिर कहां जाएंगे कपिल सिब्बल ने जबरदस्त यह यहां पर बयान जारी किया है दोस्तों इस समय की आज की तमाम बहुत बड़ी घबरे थी मुख्य समचार थे दोस्तों जो ह सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत